प्रिय दोस्तों नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे ea को अ kab padhte hain, ea को अ kab padhte hain। देखिए, ea को अ kab padhte hain तो इसमें क्या होता है, ea के बाद, ea के बाद अगर ea के बाद आर हो तो वहाँ पर ea को अ पढ़ा जाता है। इसकी परिभाषा किस प्रकार से बनेगी तो देखिए, यदि किसी शब्द में ea के बाद आर हो तो वहाँ पर ea को अ पढ़ा जाता है। उदाहरण के लिए आपके सामने है, देखिए आपके सामने है S E A R C H। तो यहाँ पर ea, ये ए है, ea के बाद आर है तो यहाँ पर ea का उच्चारण हो जाएगा अ, तब इसका संपूर्ण उच्चारण हो जाएगा सर्च, अर्थात सौ में अ का उच्चारण हो रहा है। तो ea को यहाँ पर हमने अ पढ़ा। तो अब एक बार फिर से कहते हैं, यदि किसी शब्द में ea के बाद आर हो तो वहाँ पर ea को अ पढ़ा जाएगा। उदाहरण के लिए आपके सामने है सर्च। आपको नोट्स बताते हैं। देखिए, यदि किसी शब्द में ea के बाद आर हो तो वहाँ पर ea को अ पढ़ा जाएगा। उदाहरण के लिए आपके सामने है सर्च। इस वीडियो में इतना ही। Thank you, have nice day.